हेलो ट्रेडर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि ठीक होंगे। हमारा आज का टॉपिक है blockchain Technology System को समझना। तो चलिए हम लोग चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको गैलरी में लेके जाऊंगी और मैं आपको कुछ मैंने पिक्चर्स रिकॉर्ड की, आपके लिए सेव की हुई हैं, तो उनको देखते हैं, समझते हैं। ये blockchain का पूरा एक जो है ना, इसने इन्होंने एक सिस्टम बनाया हुआ है, एक पूरी पिक्चर में इसको इन्होंने समझाया है। Blockchain कैसे वर्क करता है? सबसे पहले एक ब्लॉक बनता है, फिर लेजर क्रिएट होता है, फिर डिस्ट्रीब्यूशन होती है, फिर उसकी ट्रांजैक्शन होती है, फिर कंफर्मेशन होती है कि ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई है आपकी, देन प्रूफ ऑफ वर्क होता है आपके पास मुख्तलिफ blocks छोटे छोटे डाटा के सूरतों में, उस डाटा का सारे का फिर एक at the result at the end उसका एक ब्लॉक बनता है। तो इस तरह से पूरी एक हमारे पास blockchain जो है वो बनती है और उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। एक सिस्टम होता है जिसके साथ कई चीज़ें जो है इन्वॉल्व होती हैं, पूरा एक डाटा बनता है। उसको हैक करना इतना आसान काम नहीं होता, जिसको कहते हैं ना कि पंजाबी में खाला जी का वाड़ा नहीं होता इस सिस्टम को हैक करना, क्योंकि हज़ारों computers में हर एक के अंदर सेम blockchain का डाटा अलग अलग computers में पड़ा होता है। अगर आप blockchain को हैक करना चाहते हैं तो that means कि आपको उन हज़ारों के हज़ारों computers को हैक करना पड़ेगा, जो जो कि इतना आसान काम नहीं है। इसमें वैलेट्स आ जाते हैं, एड्रेस आ जाता है, आईसीओ आ जाता है, नेटवर्क आ जाता है, ट्रस्ट आ जाता है, transaction, smart contracts, crypto currency, mining, verification. ये पूरा एक बहुत ह्यूज सिस्टम होता है जो कि एट द एंड एक blocks की सूरत में क्रिएट होता है। इन ब्लॉक, ये blocks जो आप एक ताज़ा ट्रांजैक्शन करते हैं किसी भी एसेट की, वो ब्लॉक की सूरत में एक डाटा की ये सारे प्रोसेस से गुजर के एक ब्लॉक बन जाता है और वो जो रिसेंट ब्लॉक होता है वो पिछले ब्लॉक से कनेक्टेड होता है। तो फिर आप अगली जब कोई ट्रांजैक्शन करेंगे तो वो उस पिछले ब्लॉक से कलेक्ट कनेक्टेड हो जाएगी, उससे अगली ट्रांजैक्शन पिछले से, तो ऐसे पूरा एक blockchain का सिस्टम बन जाता है और इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। इनको हम एट द एंड डिस्कस करेंगे। अभी पहले हम इसकी डेफिनेशंस को समझते हैं क्या है। मैंने इस दफ़ा आप लोगों की आसानी के लिए, क्योंकि ये इतना टेक्निकल और इतना मुश्किल कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है, बोरिंग खुश्क सब्जेक्ट है कि ये हर एक बंदे को समझ नहीं आ सकता, तो मैंने इसके लिए इस दफ़ा उर्दू की ट्रांजैक्शन, उर्दू की ट्रांसलेशन भी की है आपके लिए। तो चलें समझते हैं इसको, ये क्या है। सबसे पहले आ जाता है कि blockchain की डेफिनेशन। Blockchain क्या है, मैं पहले आपको वो समझाती हूँ। Blockchain क्या है। ये सिस्टम कंप्यूटर के नेटवर्क में लेन देन को रिकॉर्ड करता है। ये डाटा के इनफरादी blocks बनाता है, यानी इंडिविजुअल, हर डाटा का एक इंडिविजुअल ब्लॉक बनाएगा ये, और इन blocks को महफूज करता है और आपस में लिंक करने के लिए cryptography का इस्तेमाल करता है। इन blocks को आपस में लिंक करने के लिए cryptography का इस्तेमाल किया जाता है। Cryptography की भी आपको आसान उर्दू के अल्फाज में मैं डेफिनेशन बताती हूँ एट द एंड। ऐसे blocks का एक सिलसिला बन जाता है, हर ट्रांजैक्शन के ब्लॉक का एक सिलसिला बन जाएगा।
जिसको जो कि मुकम्मल एक महफूज सिक्योर सिस्टम होता है, जिसको हैक नहीं किया जा सकता। इन्हें ज़्यादातर डिजिटल एसेट्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मगर ये मज़ीद मुख्तलिफ़ किस्म की सनतों में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अब blockchain technology system को सिर्फ हम Cryptography या फॉरेक्स या इस तरह की चीज़ों एसेट्स के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये आ, हमारी असली दुनिया में भी, हमारी फ़िज़िकल वर्ल्ड में भी ये बहुत जगहों पे, बहुत सनतों में, industries में इस्तेमाल किया जा सकता है। और हो सकता है कि आने वाले वक्तों में हम blockchain system की इम्प्लीमेंटेशन देखें। अब इन Cryptography के खुफिया फंक्शंस को इस्तेमाल करते हुए इन ब्लॉक को महफूज किया जाता है। एक ब्लॉक का मवाद तब्दील करने के लिए बाद के तमाम blocks को तब्दील करने की ज़रूरत होगी, जो कि बेइंतहा मुश्किल बल्कि एक तरह से नामुमकिन काम है। यानी इसको हैक करना नामुमकिन काम है। इसके साथ इतने सारे computers और डेटाज जुड़े होते हैं कि सिस्टम को हैक नहीं किया जा सकता, ठीक है। उसको हैक करने के लिए आपको वो सारे के सारे नेटवर्क को हैक करना पड़ेगा, जो कि फिर अगेन कह रही हूँ कि कोई इतना आसान काम नहीं है। आप समझते हैं कि Cryptography क्या चीज़ होती है, ठीक है। Cryptography असल में तीसरे फ़रीकीन या मुखालफीन की मौजूदगी में महफूज ट्रांजैक्शन के लिए टेक्निकल एक्सरसाइज का की स्टडी होती है। इसके अंदर मालूमात को इनकोड करने के लिए रियाजी के यानी मैथमेटिक्स के एल्गोरिदम का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे हर कोई नहीं समझ सकता। ये एक मुकम्मल राजदारी और सालमियत फ्राहम करता है blockchain system को, technology system को। यानी Cryptography को हैक करना भी इतना कोई आसान काम नहीं है। ये इस ये इसको को, इसकी डी कोडिंग अगर जो ये क्योंकि ये मैथमेटिकल टर्म्स पे बना होता है तो इसको डी कोड करना कोई इतना आसान काम नहीं होता। तो आगे चलते हैं कि decentralized system या डिसेंट्रलाइजेशन क्या होती है। तो ये जो है ये मल्टीपल computers को लेके बनती है डिसेंट्रलाइजेशन सिस्टम जो होता है, जो मैंने पहले पिछली वीडियो में भी आपको बताया है। और हर एक जो कंप्यूटर है उसके अंदर blockchain की, इंटायर blockchain की कॉपी होती है। अब वो जो भी हैक करना चाहेगा ना किसी इसको सिस्टम को, decentralized system को, उसको हर एक कंप्यूटर को हैक करना पड़ेगा। और ये decentralized system एक, दो, दस, पाँच सिस्टम्स पे नहीं होता, ये हज़ारों computers को मिला के एक डिसेंट्रलाइजेशन सिस्टम बनता है। नेक्स्ट आ जाता है ट्रांजैक्शन का स्टेप। ये स्टेप बाय स्टेप, ये सारे स्टेप्स हैं, ठीक है। ये blockchain के स्टेप्स हैं। फर्स्ट डिसेंट्रलाइजेशन, then transactions. तो ट्रांजैक्शन जो है ये भी नेटवर्क की वैलिडेशन पे को बड़ा स्ट्रॉन्ग करती है। ये उसकी बड़ी एक सिक्योर ट्रांजैक्शंस होती हैं, इनको भी हर बंदा डिकोड नहीं कर सकता। आगे आता है कॉन्सेंसस। कंप्यूटर सारे मिल के काम करते हैं और ये एक कंसेंसस एल्गोरिदम पे काम करते हैं, जिसकी वजह से ट्रांजैक्शन की वैलिडिटी मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाती है। फिर ये blocks क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट आता है blocks. ये blocks जब क्रिएट क्रिएट करते हैं तो एक ग्रुप बन जाता है blocks का, ट्रांजैक्शंस का, डेटा का। हर एक ब्लॉक एक से दूसरे को रेफर करता है, एक से दूसरे ब्लॉक को लिंक करता है, कनेक्ट करता है। तो इस तरह ये एक चेन बन जाती है blocks की, जिसको हम blockchain कहते हैं। नेक्स्ट आता है mining, mining proof of work.
कुछ ब्लॉकचेन्स जो हैं ये ट्रांजैक्शन के लिए जो है माइनिंग का इस्तेमाल करती हैं। इनके लिए ये जब हम देखते हैं कि अच्छा मार्केट में कितने जो है Bitcoin है, हाँ जी दो लाख या कुछ समथिंग Bitcoin है, तो वो किस तरह बनते हैं? वो माइनिंग से बनते हैं, ठीक है। और ये भी एक बहुत माइनर माइनिंग माइनर्स जो है ये एक बड़ी मैथमेटिकल पजल्स को सॉल्व करते हैं, उसके बाद एक नया ब्लॉक बनता है। ये इतनी डेप्थ में चीज़ें हैं कि आप ये नॉर्मल माइंड नहीं समझ सकता। आगे आता है immutable ledger. जब एक ब्लॉक ऐड किया जा जा चुका होता है तो दूसरे एक उसको अल्टर करना या उसको जो है उसमें कोई चेंजेस लाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये इम्पॉसिबल चीज़ है एक बने हुए लेजर को तब्दील करना, ठीक है, ये हर बंदे का काम नहीं है। दूसरा आता है कि smart contracts. Some blockchains like Ethereum support, uh, support smart contracts. Smart contracts कुछ ब्लॉकचेन्स जो हैं जिस तरह के इथीरियम की blockchain है वो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को सपोर्ट करती है। These are self executing contracts with the terms of agreement directly written into code. They automatically execute when conditions are met. तो जब कुछ इनको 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 इनकी एग्जीक्यूशन तब होती है जब ऑटोमेटिकली हो जाती है, जब ये आप इनकी कंडीशंस पे पूरा उतरते हैं, वो सिस्टम या blockchain उनकी कंडीशंस पे पूरा उतरता है, तो फिर वो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स बनते हैं। तो इन समरी blockchain कंबाइंस, मतलब समराइज करके अगर हम blockchain system को बात करें तो it combines decentralization, consensus, cryptography and immutability to create a secure and tra- transparent ledger for various applications, including cryptocurrencies and beyond. Note, blockchain system can't be changed. Again वही बात आ गई कि blockchain, एक दफ़ा blockchain system आपने क्रिएट करके उसको रनिंग में लगा दिया है तो दैट मीन्स कि ये अब कभी भी चेंज नहीं हो सकता, ये हमेशा फॉर एवर रहेगा। नीचे मैंने इसकी ट्रांसले ट्रांसलेशन भी दी है, मैं इसको स्लो स्क्रॉल करती हूँ, आप इसको पॉज कर करके देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा सही तरह से ये आ, क्या चीज़ है। डिसेंट्रलाइजेशन आ गया, लेन देन आ गया जिसको ट्रांजैक्शन में था, इत्तेफाक राय, blocks आ गया, गैर तब्दील शुदा लेजर आ गया, स्मार्ट मुआहिदा आ गया। नोट, ये जो ये सारा मैंने इसको इंग्लिश वाले को उर्दू में आपकी आसानी के लिए ट्रांसलेट कर दिया था। आप इसको पॉज कर करके देखते रहें, चाहें तो लिख लें, ये सिर्फ आपके आपकी नॉलेज के लिए मैंने वीडियो बनाई है, अदरवाइज़ इसका ये ट्रेडिंग में आगे जाके कोई आपको ऐसा चीज़ की हेल्प नहीं, ये टेक्निकली हेल्प नहीं करेगी चीज़ें आपको, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन के लिए आपके लिए वीडियो बनाई है, ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। आगे हम देखते हैं कि blockchain system के फ़ायदे क्या होते हैं, ठीक है। blockchain system का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि transparency होती है, इसमें मैनिपुलेशन नहीं होती। रिड्यूस्ड ट्रांजैक्शन कॉस्ट, ये बड़ी बहुत ही माइनर सी फीस चार्ज करती है blockchain system आपको चार्ज करता है, कोई बड़ी बड़ी रसीदें हैं, बड़ी बड़े कोई फीसिस फीस सिस्टम नहीं होता इसमें।
Faster transaction settlement, decentralization, used controlled network, ये एक बहुत जल्दी ट्रांजैक्शन सिस्टम होता है, विद इन सेकेंड्स ट्रांजैक्शन हो जाती है और ये पूरा डिसेंट्रलाइज्ड एक, एक, एक कंट्रोल्ड नेटवर्क इसको हैंडल कर रहा होता है। एफिशिएंसी, ऑडिट, ऑडिटेबिलिटी और ट्रेसेबिलिटी, ये तीनों चीज़ें इसको ट्रेस भी किया जा सकता है। Security बहुत हाई प्रोफाइल Security है। अगेन बता रही हूँ कि ये आ, हमारे किसी भी फिजिकल एसेट से बहुत ज़्यादा आगे की सिक्योर दुनिया है। वर्ल्ड वाइड एडॉप्शन, तो अब आजकल के ज़माने में जो जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है blockchain system को दुनिया अडॉप्ट कर रही है। ऑटोमेटेड ऑपरेशंस, इसमें एक सिस्टम को बना के छोड़ दिया जाता है, वही blocks बनाता जाता है, चेन बनती जाती है, आपके डाटा रिकॉर्ड होता जाता है कि आपने फ़लाँ वक्त में ये ट्रांजैक्शन की थी, ये चीज़ की थी, तो Security रहती है। ओपन हो जाती है, इसका इसका ये भी कोई इशू नहीं है कि इसने लॉक रहना है हमेशा। Distributed आर्किटेक्चर, फ्लेक्सिबल, ये फ्लेक्सिबल भी होती है, इसको आप अपने हिसाब से जब चाहें जैसे चाहें यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा आज का टॉपिक है। उम्मीद है कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा आपके लिए, लेकिन blockchain इकोसिस्टम और Cryptography के बारे में आपको पता होना बहुत ज़रूरी था। आ, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और नेक्स्ट इंशाल्लाह वीडियो मेरी कोशिश ये है कि मैं माइनिंग पे बनाऊं कि माइनिंग किसको बोलते हैं, Cryptography के अंदर माइनिंग का क्या रोल होता है। आ, अगर कंटेंट अच्छा लगा है तो दुआ में याद रखिएगा।